Hello everyone, welcome to Commerce Adda 247। My name is Aman Mehta और चलिए शुरू करते हैं आज एक नया चैप्टर, बहुत ही प्यारा चैप्टर है। आई होप आपने इससे पहले financial statement of a company पढ़ लिया होगा, जस्ट पहले ही अभी पढ़ाया कुछ ही वीडियोस पहले, तो जाकर के चैनल पर चेकआउट कीजिए, क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं financial statement analysis. तो अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही नहीं पता तो एनालिसिस क्या करोगे भाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। पार्ट वाइज पढ़ रहे हैं तो आज पढ़ेंगे, फिर कल पढ़ेंगे और ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज कि ये financial statement analysis है क्या, तो मुद्दे की बात तो यही है, तो समझना शुरू करते हैं। तो बात यह है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो आपको पता है, इसको एनालाइज करना है, तो मेन मेन पॉइंट तो ये है कि एनालिसिस नहीं पता हमें, तो ये सीखो। तो एनालिसिस क्या है बेटा, प्रोसेस है ऑफ क्रिटिकल इवेल्युएशन के भाई एकदम तोड़ फोड़ के निचोड़ के अच्छे से इवेल्युएट कर लेंगे, मतलब हर चीज समझ लेंगे, ठीक है। तो वो प्रोसेस, ठीक है, किसको क्रिटिकली इवेल्युएट कर रहे हैं बेटा, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को। कहां पे होती है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, जो कंटेन करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन होती है उसको अच्छी तरह से एक एक चीज को हर एंगल से कण कण को समझ लेना, उस प्रोसेस को बोलते हैं बेटा financial statement analysis. कैसे, इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड, किस लिए ये कर रहे हैं, ये क्रिटिकल इवेल्युएशन हम किस लिए कर रहे हैं, ताकि हम क्या समझ सके, हम समझ सके और हम डिसीजन बना सकें, यानी हम इस इंफॉर्मेशन को समझ सकें और अंडरस्टैंड करने के बाद उससे हम डिसीजन बनाते हैं। कहते हैं ना बिना सोचे समझे कोई काम नहीं करना चाहिए। तो भाई आप लोग पहले क्या करेंगे भाई, अंडरस्टैंड करेंगे तभी तो डिसीजन लेंगे। किसका डिसीजन लेंगे, regarding the operations of the firm, कि भाई अगर हम इंटरनल यूजर हैं, यानी हम मैनेजमेंट में हैं, हम ओनर हैं या हम एम्प्लॉय हैं, तो हम फर्म को ऑपरेट करने के लिए अगर डिसीजन लेंगे तो पहले समझेंगे क्या, क्या समझेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के क्रिटिकल इवैल्यूएशन को, ठीक है, ओके जी। इसी को बोलते हैं financial statement analysis. ये कट क्यों हो गया मुझसे, हाँ, financial statement analysis बोलते हैं। Okay, it is basically study of relationship. ये हमें समझा के रहे, बेसिकली एक स्टडी ऑफ रिलेशनशिप है अमंग वेरियस फाइनेंशियल फैक्ट, जो जो बातें हैं, यानी फैक्ट जो इन्फॉर्मेशन हमें दी गई हैं उसके बीच का रिलेशनशिप बना रहे, बना के बता रहे हैं फैक्ट और फिगर का, as given in the set of financial statement. तो जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पूरा सेट है, यानी statement profit and loss, loss होता है, balance sheet होती है, और क्या होता है, कैश फ्लो स्टेटमेंट होता है, नोट्स टू अकाउंट्स होता है, statement of change in equity होता है। तो ये सेट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है जिनके फैक्ट और फिगर को यूज करके हम उनका रिलेशन बना रहे हैं और इसी को हम financial statement analysis कह रहे हैं, ठीक है। तो आई होप आपको बहुत ही डिटेल में अच्छे समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत परेशानी तो कमेंट बॉक्स आप अपना ही समझिए, कमेंट करिए। मैं वीडियो के बाद ज़रूर देखता हूँ कि भाई बच्चे कमेंट क्या कर रहे हैं और फिर उनको रिस्पॉन्ड करता हूँ ताकि उनकी जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो सके।
फिर बात आती है purpose and significance of financial statement analysis कि भाई क्या पर्पस है, क्यों, क्या ज़रूरत है बनाने की। तो सिग्निफिकेंस भी देख रहे हैं, पर्पस भी देख रहे हैं financial statement analysis करने का। तो हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हम प्रेजेंट कर पाएँ कॉम्प्लेक्स फाइनेंशियल डाटा को सिंप्लीफाइड और अंडरस्टैंडेबल फॉर्म में। अब देखो आप खुद सोचो, अकाउंटिंग सबको आती है, Commerce वालों को खुद को, कई बच्चे हैं जो ध्यान से नहीं पढ़ते उनको नहीं आती, तो जो Commerce से नहीं है उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो हम एनालिसिस करके पूरी पूरी दुनिया को हम दिखाना चाहते हैं कि भाई देखो जो financial statement है उसके अंदर जो डाटा है उसको हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं और उसको आप समझ पाओगे। ऐसे ऐसा प्रोसेस है बेटा एनालिसिस, ठीक है, इसलिए किया जाता है। दूसरा पॉइंट आता है टू जज the financial stability of the enterprise. हम financial statement, financial स्टेबिलिटी जो होती है इंटरप्राइज की उसको भी जज कर पाते हैं। एनालाइज करने वाला हर तरीके से समझ लेने का मतलब क्या है, अच्छा इतनी असेट है, इतनी लाइबिलिटी है, तो मतलब हम असेट बेचेंगे तो लाइबिलिटी को हम सेटल कर पाएंगे। अच्छा, तो हमने उस चीज़ को भी समझा, हमने हर चीज़ को समझा है, तो हम स्टेबिलिटी भी समझ पाएंगे। To measure the short term and long term solvency, हम शॉर्ट टर्म में भी सॉल्वेंसी समझ पाएंगे और लॉन्ग टर्म में भी समझ पाएंगे। To measure the operating efficiency and profitability, कि भाई हम जो ऑपरेशंस कर रहे हैं वो कितना एफिशिएंटली कर रहे हैं, उससे कितना प्रॉफिट हो रहा है एंटरप्राइज को, तो हम वो मेजर कर पाएंगे। Okay, to compare intra firm position and inter firm position and pattern position within the industry. तो भाई इंट्रा, इंट्रा वर्ड मतलब इंट्रा फर्म का मतलब हम खुद से खुद को क्या कर पाएंगे, कंपेयर कर पाएंगे, अपनी पोजीशन देख पाएंगे। हम क्या कर पाएंगे बेटा, इंटर फर्म यानी अपने आप को दूसरों से, दूसरे जो बिजनेस है हम जैसे, उनसे कंपेयर कर पाएंगे। हम पैटर्न पोजीशन समझ पाएंगे कि इंडस्ट्री में चल क्या रहा है। एंड सिक्स पॉइंट आता है to assess the future prospects of the enterprise, और हम थोड़ा थोड़ा फ्यूचर भी प्रिडिक्ट करने लग जाएंगे, फ्यूचर क्या करेंगे बेटा, एस्टिमेट करने लग जाएंगे कि कैसे कैसे चीज़ें फ्यूचर में हमारे लिए हो सकती हैं, ठीक है, उसी हिसाब से एक्शन लेंगे ना फिर, तो एनालिसिस का यही फायदा होता है। <clears throat> चलिए, तो ये भाई समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं types of financial statement analysis पे, कि भाई कितने तरह के financial statement analysis होते हैं। तो भाई यहाँ पे कुछ पॉइंट ऑफ व्यूज हैं, उनके बेसिस पे हम कैटेगराइज कर रहे हैं financial statement analysis को। तो अगर हम बात करते हैं यूजर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो from the view point of users, तो भाई दो तरह के आपको एनालिसिस देखने को मिलेंगे। एक है एक्सटर्नल एनालिसिस, दूसरा है इंटरनल एनालिसिस। तो एक्सटर्नल एनालिसिस बेसिकली जो एक्सटर्नल यूजर एनालिसिस करते हैं, यानी बाहर के लोग, जैसे बैंक हो गया और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गए, लेंडर्स हो गए, क्रेडिटर्स हो गए, सप्लायर्स हो गए और गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ हो गई। तो भाई इनको हम वो इन्फॉर्मेशन देते हैं जो इनके ज़रूरत की होती हैं, सब कुछ तो नहीं बताते, अल्टीमेटली जो लीगली रिक्वायर्ड है वही देते हैं, लेकिन हमें पूरा सच पता है। जो इंटरनल यूजर्स हैं उनके पास तो अनफिल्टर्ड financial statements है और उसका एनालिसिस वो कर सकते हैं। तो एक्सटर्नल एनालिसिस क्या होता है, एक्सटर्नल यूजर्स करते हैं, वो भी अपनी जितनी अवेलेबल इंफॉर्मेशन उनको मिलती है उनके बेसिस पर, तो वो पब्लिश्ड Accounts जो होते हैं उनके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो लिखा गया है parties person who do not have access to detailed record, कि भाई डिटेल्ड रिकॉर्ड तो है नहीं, इंटरप्राइज का, तो वो एक्सटर्नल एनालिसिस करते हैं। They depend on published accounts, ठीक है, and directors and auditors report. तो जो डायरेक्टर है, ऑडिटर है, जो अकाउंट्स को चेक करके रिपोर्ट बना के देता है, तो वो पब्लिकली सबको शो की जाती है, तो उसके बेसिस पे ही एक्सटर्नल एनालिसिस हो पाता है। फिर इंटरनल एनालिसिस के बारे में मैंने आपको बताया कि इंटरनल लोग कर रहे हैं, ओनर है, मैनेजमेंट है, एम्प्लॉयज़ हैं, उनको ज़्यादा पता होता है। तो the analysis conducted by the management to know, और बेसिकली ओनर भी क्या करेगा, मैनेजमेंट ही करेगा ये काम, तो इसलिए मैनेजमेंट को यहाँ पे पूरा हाईलाइट किया है। To know the financial position, वो जानना चाहता है फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, ऑपरेशनल एफिशिएंसी, हम काम कितने एफिशिएंटली कर रहे हैं, of the organisation is known as the internal analysis, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं इंटरनल एनालिसिस। फिर आता है ऑब्जेक्टिविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये क्या होता है, धीरे धीरे भाई मजा आने लग जाएगा। ऑब्जेक्टिविटी के पॉइंट से अगर हम देखें तो दो तरह के होते हैं, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म एनालिसिस। तो शॉर्ट टर्म में हम यही देख रहे हैं कि भाई शॉर्ट टर्म में अपनी ऑब्लिगेशन चुका पाएंगे नहीं चुका पाएंगे, शॉर्ट टर्म में हमारी अर्निंग कैपेसिटी क्या है, शॉर्ट टर्म में हम कितना प्रॉफिट कमा सकते हैं, ये सारी चीज़ें। Such an analysis of financial statement is done to examine the liquidity, profit earning capacity and short term solvency of an enterprise. तो भाई कम समय के अंदर, बारह महीने के अंदर अंदर की बातें कर रहे हैं, उसको शॉर्ट टर्म एनालिसिस बोल रहे हैं। फिर आता है लॉन्ग टर्म एनालिसिस, जो भाई बारह महीने से ज़्यादा की बातें होंगी जहां पर। तो such an analysis of financial statement is done to examine the long term financial stability, कि ये बिजनेस स्टेबल है भी या नहीं है कि बंद हो जाएगा ये। तो उसके लिए हम ये क्या करते हैं बेटा, लॉन्ग टर्म एनालिसिस करते हैं and long term solvency check करते हैं, as well as future profit earning capacity, और फ्यूचर में भाई कितना प्रॉफिट कमाने का दम रखता है हमारा बिजनेस, वो चेक कर लिया जाता है लॉन्ग टर्म एनालिसिस से। यहाँ तक बढ़िया है, अब आगे पढ़ेंगे तो एकदम मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि अब आएगा मज़ा भाई। यहाँ पे पेपर में ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट आती हैं, ये जो है। तो टाइम स्पैन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो बेटा एक हॉरिजॉन्टल एनालिसिस होता है, एक वर्टिकल एनालिसिस होता है। हॉरिजॉन्टल मैं हमेशा ना रिप्रेजेंट करता हूँ चीज़ों को, भाई हॉरिजॉन्टल ऐसे होता है और वर्टिकल ऐसे होता है। तो वर्टिकल यानी जो सीधा खड़ा हुआ हो, और जो हॉरिजॉन्टल मतलब जो ऐसे लेटा पड़ा हो। हिंदी बोलते हैं क्षैतिज, उसको बोलते हैं ऊर्ध्वाधर। तो बेटा जब भी मैंने आपको पढ़ाया है अकाउंट, अगर आपने शुरू से मुझसे पढ़ी तो आपको पता होगा कि जो लाइन मैं यूज़ करता हूँ किसके लिए करता हूँ बेटा, टाइम लाइन के लिए, टाइम लाइन के भाई अकाउंटिंग ये यहाँ से शुरू यहाँ पे खत्म। तो ये जो है ये टाइम लाइन को शो कर रही है, यानी अलग अलग टाइम की बात हो रही है, अलग अलग टाइम क्या है बेटा यहाँ पे, many times, many many time period. तो जो हम हॉरिजॉन्टल एनालिसिस पढ़ेंगे वो अलग-अलग टाइम पीरियड की बात करेगा, और इसीलिए जब अलग-अलग टाइम होते हैं तो टाइम की सीरीज बन जाती है, इसको टाइम सीरीज भी बोलते हैं हम, टाइम सीरीज एनालिसिस, ठीक है। तो देखो जरा, it is also called dynamic analysis, को डायनामिक एनालिसिस भी बोलते हैं। डायनामिक वर्ड कहाँ से आता है बेटा, डायनामिक का मतलब है जो चेंज होता रहे, दैट इज कॉल्ड डायनामिक। और टाइम चेंज ही तो होता रहता है क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग टाइम दे रखे हैं।
तो इसलिए इसको डायनामिक एनालिसिस भी बोलते हैं। It is a time series analysis, ये भी मैंने आपको बता दिया। This analysis made to review and analyse the financial statements of a number of years, बहुत सारे टाइम्स होते हैं, टाइम पीरियड होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। And is therefore based on financial data taken for those year, और बहुत सारे अलग-अलग साल के डाटा जो होते हैं उनको लेकर के हम ये एनालिसिस करते हैं। It shows comparison of financial data for several years against a chosen base year. तो एक साल पकड़ लेंगे कि भाई 2020 में हमारी ये परफॉर्मेंस थी, उसको कंपेयर करेंगे 2012 से, उसको कंपेयर करेंगे 2015 से, उसको कंपेयर करेंगे 2018 से, व्हाटएवर, ठीक है। अब भाई जब हम एक डाटा को पकड़ रहे हैं तो अलग-अलग टाइम है, तो कंपनी एक है, बिजनेस एक है, उसको कंपेयर कर रहे हैं। तो आगे चल करके आप जब नोटिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई जब अलग-अलग टाइम होते हैं तो हम 20-25 कंपनीज को नहीं, एक ही कंपनी को कंपेयर कर रहे होते हैं, एक ही कंपनी को अलग-अलग टाइम पीरियड से कंपेयर कर रहे हैं कि यही कंपनी 2012 में कैसा परफॉर्म कर रही थी, यही कंपनी 2015 में कैसा परफॉर्म कर रही थी, यही कंपनी 2018 में कैसा परफॉर्म कर रही थी। तो जब टाइम सीरीज की बात होती है, डायनामिक एनालिसिस की बात होती है, जब हॉरिजॉन्टल एनालिसिस की बात होती है, तो मेरा दिल कहता है कि यहाँ पर कंपनी खुद को खुद से ही कंपेयर कर रही है। This is called intra firm analysis. क्या बोलते हैं बेटा? इंट्रा फर्म एनालिसिस, ठीक है। फिर आता है वर्टिकल एनालिसिस। तो भाई जो टाइम है, एक पर्टिकुलर टाइम को मैं ऐसे शो करता हूं, तो भाई ये एक ही पर्टिकुलर टाइम है, यानी यहाँ पे सिंगल ईयर की बात हो रही है, सिंगल टाइम पीरियड की बात हो रही है, सिंगल टाइम पीरियड। तो मान लो अगर मैं बोलूँ भाई 2018 की बात है, तो 2018 में मेरा बिजनेस कैसा चल रहा था और 2018 में दूसरी कंपनी कैसे चला रहे थे वो लोग, तो हम तब एक दूसरे को कंपेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर सिंगल टाइम पीरियड है, तो यहाँ पे अलग-अलग कंपनीज हो सकती हैं, ठीक है, मैनी मैनी इंटरप्राइजेस, मैनी इंटरप्राइज। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, अब वर्टिकल है यानी एक ही साल है, टाइम हिल नहीं रहा बिल्कुल, क्या है बेटा, स्टैटिक है। तो इसलिए बेटा it is also called static analysis. This analysis is made to review and analyse the financial statement of one particular year. एक साल की बात हो रही है बस, एक टाइम पीरियड की बात हो रही है। Such analysis is useful in comparing the performance of several companies. जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत सारी इंटरप्राइज होगी, बहुत सारी कंपनीज होंगी of the same time, same time. अब भाई हलवाई को मोची से तो कंपेयर कर नहीं सकते, एग्जांपल मैंने पहले भी दिया था, हलवाई को मोची से कंपेयर नहीं कर सकते, ठीक है। तो हलवाई को हलवाई से कंपेयर करो, मोची को मोची से, और डिवीजन और डिपार्टमेंट इन वन इंटरप्राइज। तो जो भी आप कंपैरिजन करो वो एक ही तरह का क्या काम करते हो, ऐसे कंपैरिजन करना, अलग-अलग कंपनीज हो सकती हैं लेकिन टाइम पीरियड एक ही होगा, ठीक है। अब यही चीज़, अब अलग-अलग कंपनी है तो मैंने यहाँ पे अभी शुरुआत में ही बोल दिया, वो है inter firm analysis. Inter firm, inter मतलब खुद को बाकियों से कंपेयर कर रहे हैं, इंट्रा मतलब खुद को खुद से, और इंटर का मतलब खुद को बाकियों से कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो वही आ रहा है फर्म पॉइंट ऑफ व्यू, तो यहाँ पे वही इंट्रा और इंटर आ गया। तो बेटा मैं आपको ही पढ़ा चुका हूँ, लेकिन स्टिल अब देखो मैं आपको पढ़ाऊंगा तो आपको अच्छा ये तो बता ही तो रहे थे आप, यही तो बता रहे थे आप।
तो देखो this analysis is a comparison of financial statements of an enterprise एक इंटरप्राइज की बात हो रही है। जब बेटा एक इंटरप्राइज को हम कंपेयर कर रहे हैं, खुद को खुद से कंपेयर कर रहे हैं तो उसको हम इंट्रा फर्म एनालिसिस बोल रहे हैं और खुद को खुद से कंपेयर तब कर सकते हैं जब अलग अलग टाइम पीरियड के डाटा हमारे पास गिवन हो। तो an enterprise for two or more accounting period एक या एक से दो या दो से ज़्यादा अकाउंटिंग पीरियड होने चाहिए, तभी तो हम कंपेयर कर पाएँगे। मैं अभी इस मोमेंट में खड़ा हूँ, अपने आप को इसी मोमेंट में खुद से कैसे कंपेयर करूँ? मैं जैसा हूँ, मैं वैसा हूँ, दोनों ही डाटा सेम है। ठीक है, लेकिन अगर मैं बोलूँ कि मैं आज से पाँच साल पहले कैसा था, आज से पाँच साल पहले मैं क्या अर्निंग करता था तो वो हो सकता है कि भाई अलग अलग टाइम पीरियड में खुद को खुद से कंपेयर करें that is called intra firm ठीक है it is conducted to determine the trend of different financial variables और यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं बेटा, हम डिटरमाइन कर सकते हैं ट्रेंड को trend of different financial variables कि जब हम अलग अलग टाइम पीरियड की बात करें और एक ही कंपनी है तो भाई हम यहाँ पे देख रहे हैं कि प्रॉफिट की बात करें तो इसका प्रॉफिट कैसा हुआ, फिर इस, इस साल क्या प्रॉफिट हुआ, फिर इस साल प्रॉफिट कैसा हुआ, फिर इस साल, तो हम देख रहे हैं प्रॉफिट कैसे कैसे चेंज हो रहा है। ये क्या है, ट्रेंड है, बोलते हैं ना ट्रेंड चेंज हो चुका है, फैशन चेंज हो चुका है। तो अल्टीमेटली इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम ट्रेंड एनालिसिस भी बोल पाएँगे अब। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा भी it is also known as time series analysis और ट्रेंड एनालिसिस। ठीक है, फिर आता है इंटर फर्म एनालिसिस। इंटर का मतलब क्या बताया बेटा, खुद को दूसरों से कंपेयर करना। और यहाँ पर खुद को दूसरों से कंपेयर करें तो एक ही साल होगा, एक ही टाइम पीरियड होगा, लेकिन यहाँ पे कंपनीज अलग अलग होंगी। यानी हम अपने कॉम्पिटिटर को क्या कर रहे हैं बेटा, कंपेयर कर रहे हैं। This analysis is comparison of financial statements of two or more enterprise, दो या दो से ज्यादा इंटरप्राइज होंगी for the same accounting period, एक ही अकाउंटिंग पीरियड होगा। It is conducted to determine the relative position of an enterprise as compare to other competitive enterprise. तो जो हमारे कंपटीशन में है उनके सामने हम किस पोजीशन में हैं, किस रैंक पे हैं, वो हम कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, it is known as cross sectional analysis. इसको हम क्रॉस सेक्शनल एनालिसिस भी बोलते हैं। बेटा ये जो नाम बार बार आ रहे हैं ना अलग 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 अलग, उनको याद कर लो बेटा, क्योंकि एग्जाम में आ जाते हैं एमसीक्यू टाइप पे। ठीक है, तो याद करना बहुत ज़रूरी है और आपको तभी चीज़ें आसानी से समझ में आएंगी। फिर आते हैं limitation of financial statement analysis. तो आप, आपको इससे पिछले चैप्टर में मैंने आपको लिमिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ाया था। तो बेटा ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही तो एनालिसिस है, तो उसकी लिमिटेशन और इसकी लिमिटेशन में कुछ तो सिमिलैरिटी होगी। तो पहला, financial statement analysis does not does not consider price level changes. तो बेटा ये तो वहां पे भी पढ़ा था हमने। ठीक है, प्राइस लेवल चेंजेस को कंसीडर एनालिसिस भी नहीं करता। Financial statement analysis may be misleading without the knowledge of change in accounting procedure. कि अगर हम स्ट्रेट लाइन मेथड लगाते हैं और उसको हम डब्ल्यूडीवी में एकदम से हम डेप्रिसिएशन लगाने लग जाएं, तो अगर हमें ये नहीं पता होगा तो हम भाई आ, हम मिसलीड हो जाएंगे, हमें गलत पता चलेगा कि भाई अच्छा एकदम से भाई इनके प्रॉफिट बढ़ गए या घट गए, तो ऐसा कैसे हो गया। तो जब तक हमें ये नहीं पता होगा कि प्रोसीजर चेंज हुआ तो हम कैसे अपने डिसीजन बना पाएंगे, तो ये लिमिटेशन है। Financial statement analysis just a study of interim report.
ठीक है, तो financial statement analysis जो है वो देखो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहीं ना कहीं पर्सनल जजमेंट बहुत सारी चीज़ों से अफेक्ट होती है, तो वो प्रॉपर एकदम रिपोर्ट नहीं देती है, इनकम रिपोर्ट देती है और उसी के बेसिस पे हम उसकी स्टडी कर रहे होते हैं। Monetary information alone is considered in financial analysis while non monetary aspect are ignored. अब देखो बेटा, ये बिल्कुल ना, इसको ना घुमा करके दे दिया गया है। मॉनेटरी इन्फॉर्मेशन मतलब फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन, यानी क्वालिटी को नहीं चेक करते, ये सिर्फ क्वांटिटी को देखते हैं। ठीक है, तो ये वाली बातें भी बता दी। फिर सेम है ना, सिमिलर फील होना चाहिए आपको, और अच्छे से पढ़ोगे तो बेटा चीज़ें आसान हो जाएंगी। ये नहीं कि इसकी लिमिटेशन अलग से याद करनी पड़ेगी, उसकी अलग से याद करनी पड़ेगी, बस पता चल जाएगा कि भाई बहुत सारे पॉइंट कॉमन है और हमें बस उसको किस तरह से रिप्रेजेंट करना है financial statement analysis के लिमिटेशन बताते वक्त और फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एनालिसिस उसका लिमिटेशन बताते वक्त। फिफ्थ पॉइंट आता है, the financial statement are prepared on the basis of ongoing concept. Ongoing concept कौन सा है बेटा? गोइंग कंसर्न के हमारे जो बिजनेस है वो चलता रहेगा नियर फ्यूचर में, कभी भी स्केल डाउन नहीं करें। It does not reflect the current position. तो ये भी बेटा हमने उसमें पढ़ा हुआ है फाइनेंशियल स्टेटमेंट की लिमिटेशंस में कि भाई गोइंग कंसर्न के बेसिस पे है, तो भाई प्रूडेंस कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम फ्यूचर की भी लॉस वगैरह सारे अभी कंसीडर कर रहे हैं। तो हम बेटा करंट पोजीशन को थोड़ी चेक कर रहे हैं, हम तो फ्यूचर को भी मिक्स कर लिया, पास्ट हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट को भी लगा रखा है, प्रेजेंट कहाँ गया भाई, प्रेजेंट कहाँ चला गया? तो करंट पोजीशन शो एक्चुअल में नहीं हो पाती है यहाँ पर, ठीक है, गोइंग कॉन्सेप्ट की वजह से। ओके चलिए, तो I hope ये समझ में आ गया। अब बात करते हैं parties interested in financial statement analysis. कौन कौन सी पार्टीज हैं जो इंटरेस्टेड है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के एनालिसिस में? तो भाई ये वाला हमने पिछले टाइम पे भी पढ़ा था कि यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो भाई सेम ही तो होंगे, ऑलमोस्ट सेम होंगे, एक दो ज़्यादा कर दिए नाम तो उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, वो भी पब्लिक का ही पार्ट है, सबको ही ज़रूरत होती है। तो फाइनेंस मैनेजर लिखा है, हाँ तो भाई जो फाइनेंस मैनेजर उसको चाहिए तो हम मैनेजमेंट बोलते हैं तब भी क्या हो गया, बाकी मैनेजर्स को भी जरूरत पड़ी जाती है। वो अलग बात है कि भाई फाइनेंशियल मैनेजर को ज़्यादा जरूरत पड़ती है। ट्रेड क्रेडिटर जो हमारे क्रेडिटर है, इन्वेस्टर्स हैं, गवर्नमेंट है, कस्टमर है, रिसर्चर्स हैं, <coughs> ठीक है। अब भाई फाइनेंस मैनेजर बोला, मैनेजमेंट भी बोल रहे हैं, चलो ठीक है। बैंकर है, लेंडर है जो उधार दे रहे हैं, लेबर यूनियन है, रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं, टैक्स अथॉरिटीज़ हैं। अब गवर्नमेंट बोल दी ये रेगुलेटरी अथॉरिटी, टैक्स अथॉरिटी, ये बोलने की जरूरत ही नहीं थी। अदर पार्टीज़ हैं, अदर में तो सब कुछ ही आ जाता है। तो बहुत कोई लोग हैं। अब आपको कुछ नाम लिखने हो तो ये आपके सामने है, इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये भाई हमने पढ़ा और <clears throat> I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। हमने एक पार्ट पढ़ लिया, अगली क्लास में इस चैप्टर को पूरा फिनिश कर देंगे। और जो भी पढ़ रहे हो बेटा हाथों हाथ उसके नोट्स बनाते रहो, क्योंकि जब चीज़ें भारी भरकम आपको दिखती हैं तो आपको दिक्कत हो जाती है, ठीक है। हाथों हाथ नोट बना लिए, क्योंकि अगर आपने अभी पढ़ा, आपके दिमाग में अभी ताज़ा ताज़ा है, उसको आप अच्छे से शॉर्ट करके लिख पाओगे, शॉर्ट नोट्स बना पाओगे, ठीक है। तो बहुत ज़रूरी है अकाउंट्स के नोट्स भी बनाना, और नोट्स कैसे बनाए जाते हैं उसके लिए भी एक वीडियो इस चैनल पर है, तो उसको भी आप एक बार देख सकते हैं वीडियो सेक्शन में जा करके।
ठीक है, बाकी जो बच्चे सीयूटी की भी तैयारी कर रहे हैं साथ साथ तो भाई हमारे साथ जुड़ सकते हैं। समर टू पॉइंट बैच हमारा अभी नया नया आया है, उस पर कोड लगाएंगे वाई डबल फाइव जीरो और आपको इस पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और जो बच्चे सोच रहे हैं कि भाई हमारी class 12 तो हो ही चुकी है और हमें अच्छे से आता है सब कुछ, तो बेटा पहली बात तो मैं बता दूँ सीयूटी में थोड़े एक्स्ट्रा टॉपिक्स भी आते हैं। चलो ठीक है, आपका मन तो आप भाई कम से कम मॉक टेस्ट की प्रिपरेशन जरूर करिए। मॉक टेस्ट वो होते हैं जो बिल्कुल सीयूटी 2024 के जैसे एग्जाम होगा बिल्कुल वैसा ही आपको प्रेजेंट किया जाएगा और आपको एग्जाम से पहले एग्जाम देकर एक बार देख लेना चाहिए, तभी आप सही से एग्जाम दे पाएंगे, क्लियर कर पाएंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आप वन शॉट में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, तो भाई आप जा करके यूट्यूब पे इसी चैनल पे वन शॉट के अंदर पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। पार्ट वाइज पढ़ना पार्ट वाइज पढ़ सकते हैं, सब कुछ आपके लिए अवेलेबल है। तो आपको क्या करना है भाई, यहाँ पे यूट्यूब पे जाना है। ठीक है, यूट्यूब पे सर्च क्या करेंगे भाई, Commerce Adda 247 लिखो भाई, Commerce Adda 247। जैसे आपने सर्च करा ये आ गया आपका चैनल प्यारा वाला। आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में जाने के बाद भाई आपको यहाँ पर ये दिखा class 12 board exam 2024 one shots, तो Accounts की प्लेलिस्ट सेकंड नंबर पे आपको दिख रही है। पूरा कोर्स बेटा हो चुका है, अच्छे से पढ़ लो, आपके बहुत काम आ जाएगा। कोई भी दिक्कत परेशानी है तो उसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कर देना भाई, सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी वहीं पे, कोई भी दिक्कत नहीं। और बच्चे आप लोग अगर हमारे साथ सी यू टी के बैचेस में या मॉक टेस्ट लेना चाहते हैं, उससे जुड़ना चाहते हैं, तो Adda 247 ऐप डाउनलोड कर लो, या फिर अड्डा 247 गूगल पे जाकर सर्च करोगे आपको पहली वेबसाइट दिख जाएगी ये, और यहाँ पे आपको ऑल कोर्सेज दिख रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे राइट हैंड पे आपको अंडर ग्रेड एंट्रेंस एग्जाम दिखेगा, फिर सी यू टी सिलेक्ट करना है। Commerce वाले हो Commerce पर जाओगे, सी यू टी Commerce, ये रहा बेटा आपका समर्थ बैच। ठीक है, और मैं कहता हूँ भाई अगर आपको लगता है कि भाई आपने पढ़ रखा है तो भाई आप 120 मॉक टेस्ट है। 120 मॉक टेस्ट का मतलब क्या, अगर आप एक दिन में दो मॉक टेस्ट भी कर रहे हो ना तो आपका बेटा दो महीने तक ये मॉक टेस्ट चलते रहेंगे और आपकी बहुत तगड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, तो सीयूईटी के पैटर्न के हिसाब से हमने आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराए हैं, तो ये तो मेरे लिए मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, इसको जाकर के भाई आप ज़रूर इसमें जाओ और पढ़ो। ठीक है, तो आपको 2099 का जो अमाउंट अभी दिख रहा है, इस पर आप कोड लगाओगे क्या बेटा, वाई डबल फाइव जीरो कोड देखो वाई डबल फाइव जीरो। कोई भी अगर आपको अड्डा 247 ऐप पे इनरोल करना हो, परचेस करना हो, तो ये कोड आपको मदद करेगा। तीन सौ छप्पन रुपये का आपको डिस्काउंट मिलेगा, one thousand seven hundred forty seven आपको अमाउंट दिखेगा। ठीक है, बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, हाईली रिकमेंडेड फॉर यू। और इस तरह भाई पढ़ते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए और जुड़े रहिए, और भाई प्यार भी दीजिए इस सेशन को, क्योंकि एफर्ट्स लगते हैं, हर किसी के एफर्ट्स यहाँ पे लग रहे हैं, हर कोई यहाँ पे मेहनत कर रहा है। अड्डा 247 की पूरी टीम आपको पढ़ाने में लगी हुई है। ठीक, तो आपको प्यार कैसे देना भाई, इस सेशन को लाइक करना है, शेयर करना है अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, कमेंट करके आप जेन्युइन फीडबैक ज़रूर दीजिए ताकि हम अपनी क्लासेस को और इंप्रूव कर पाएँ, आपकी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें ला पाएँ। और नए आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep growing.